हेलो दोस्तों, मैं Rishabh Chatterjee. आज की वीडियो में हम कंपैरिजन करने वाले हैं Noise ColorFit Ultra versus Huawei Band 6। तो वीडियो को पूरा देखिए, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना, चैनल पे नए हैं तो SUBSCRIBE करके बेल आइकॉन पे दबा दीजिए। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए at the rate rcmediahouse। And दोनों ही प्रोडक्ट्स का लिंक दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैंने रिसेंटली Noise ColorFit Ultra का unboxing and Review Video बनाया है, अगर आप वो चेकआउट करना है तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो उसी वीडियो में एक कमेंट आया था दोस्तों की ये वाला अल्ट्रा खरीदना चाहिए कि Huawei Band 6, तो उसी क्वेश्चन का हम आंसर करेंगे कौन सा आपके लिए परफेक्ट रहेगा। तो पहले तो हम स्टार्ट करते हैं डिजाइन से दोस्तों। This is how the Ultra looks. आपको स्क्रीन भी ऑन करके दिखा देता हूं मैं। तो this is how the Ultra looks, okay. And मैं आपको, अ, Honor Band मतलब Huawei Band 6 भी दिखा देता हूँ। बेसिकली अगर आप Honor Band भी देख रहे हैं 6 तो उसका भी कंपैरिजन यही ले सकते हैं, क्योंकि Honor Band 6, Huawei Band 6 all are the same, खाली एक ही डिफरेंस है। Huawei Band 6 में twenty four by seven S P O two, अ, अ, मतलब ट्रैकिंग है, Honor Band 6 में वो नहीं है, Huawei में है। तो बस उतना ही डिफरेंस है। तो उसका भी लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में अगर आप चेकआउट करना चाहते हैं। तो this is how it looks, okay. This is the Huawei Band 6, okay. Main पहला तो डिफरेंस होता है, अगर हम देखें दोनों ही स्क्वायर टाइप SmartWatch है, बट लुक्स के मामले में this one looks like a proper SmartWatch, whereas जो Huawei Band 6 है वो थोड़ा सा लगता है कि फिटनेस बैंड को ही एक्सटेंड कर दिए है, ठीक है। तो that is the first thing. Looks के मामले में थोड़ा आपको देखना पड़ेगा कौन सा आपको पसंद आता है। डिस्प्ले की बात करें तो Huawei Band 6, हम मैं सिंपल बताता हूँ Band 6, ठीक है। Band 6 में आपको AMOLED डिस्प्ले मिलता है, इसमें आपको LCD डिस्प्ले मिलता है। उसमें 1.47 इंच का AMOLED, इसमें 1.75 इंच का LCD, तो बड़ा बट LCD, वो थोड़ा छोटा बट AMOLED। तो यहाँ ही सबसे बड़ा डिफरेंस आ जाता है दोस्तों, AMOLED versus LED, LCD. I would definitely say AMOLED has the upper hand, मतलब AMOLED definitely better रहता है। ट्रैकिंग की बात करें तो दोनों में ही सेम बेसिक सब कुछ मिल जाता है, SpO2, heart rate. But एक चीज है कि जो Huawei Band 6 है उसमें कंटिन्यूअस SpO2 मिल जाता है, वेराज इसमें कंटिन्यूअस SpO2 नहीं मिलता, कंटिन्यूअस हार्ट रेट आपको इसमें मिल जाता है। फिर स्पोर्ट्स मोड की बात करें, इसमें 60 स्पोर्ट्स मोड, Band 6 में 96 स्पोर्ट्स मोड, तो अगेन दैट इज मोर। फिर बैटरी लाइफ, ये 9 डेज क्लेम्ड है, दैट इज 14 डेज क्लेम्ड, तो दैट इज मोर।
फिर ये IP68 है that is 580 M water resistant मतलब आप अंडर वाटर भी जा पाएँगे तो again that is better. Pricing की बात करें तो ये 5000 का मिलता है, वो अभी मैं देख रहा हूँ तो 4490 का मिलता है, तो that is almost 500 rupees less. तो कौन सा आपके लिए बेस्ट रहेगा दोस्तों? ऑन पेपर अगर आप फीचर्स देखें तो definitely the Huawei Band 6 is the clear cut winner, right? But दोस्तों मैं आपको एक इंफॉर्मेशन देखना चाहूँ देना चाहूँगा कि सेल्स के मामले में द Band 6 आप देखेंगे उतना ज्यादा सेल्स नहीं होता है। इवन इसके आगे भी कुछ ऐसे फिटनेस बैंड्स आए हैं जो इतना बड़ा बड़ा डिस्प्ले वाला एमोलेड देते हैं, मतलब थोड़ा बड़ा ही रहता है, राइट, एकदम तो छोटा। आप देखिए फिटनेस बैंड के मुकाबले ये बड़ा ही डिस्प्ले है, कुछ इतना छोटा भी नहीं है। मतलब SmartWatch भी आपको ये डिस्प्ले साइज में मिलता है, बट स्टिल आप 5000 रुपीज में देखेंगे तो the fitness bands with AMOLED are not really the best sellers. The best sellers are the smart watch with LCD. ऐसा क्यों? नंबर वन चीज है दोस्तों कि आपको लुक्स 5000 स्पेंड कर रहे हैं, लुक तो एटलीस्ट SmartWatch वाला चाहिए ही चाहिए, मतलब ज्यादातर लोगों को ये चाहिए ही चाहिए रहता है, जिसमें इसका सबसा, सबसे बड़ा प्रॉब्लम आ जाता है। अगर ये लोगों ने ऐसा साइज में ऐसा टाइप डिजाइन में एमोलेड देते तो ये नंबर वन सेल होता, बट ये फिटनेस बैंड स्टाइल में वो सबसे बड़ा प्रॉब्लम आता है कि आपको फिटनेस बैंड वाला डिजाइन चलेगा कि नहीं चलेगा। अगर आपको वो चलेगा तो फिर आपने देख लिया है कि फीचर्स के मामले में सब कुछ बढ़िया है, डेफिनेटली कुछ चीजों में, ज्यादातर चीजों में एज भी है, बेटर है, बट वही आ जाता है फाइनल में कि आप लुक, क्योंकि पहला चीज जब आप पहनते हैं कोई देखता है तो लुक, ओ कौन सा SmartWatch है भाई, कौन सा पहना है, तो वही चीज हो जाता है। मैं सिंपल बोलूँगा दोस्तों, अग-, मैं ज्यादा थोड़ा सा तो डिफरेंस है डेफिनेटली फीचर्स में, but at the end of the day मैं अगर खरीदता तो ये एक ही चीज पे मैं देखता, I am I happy with the smart watch type look चाहिए कि नहीं चाहिए। अगर SmartWatch टाइप लुक चाहिए go for the Noise ColorFit Ultra, ये भी अच्छा मॉडल है। अगर आपको उतना फर्क नहीं पड़ता SmartWatch टाइप, आपको वो लुक भी अच्छा है, एमोलेड डिस्प्ले चाहिए, go for that, go for the Huawei Band 6, नहीं तो Honor Band से अगर आप फ्लिपकार्ट पे देख रहे हैं तो Honor Band 6 का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। वीडियो अगर यूजफुल लगा दोस्तों, जो भी मुझे लगा आपको क्लियरली बता दिया, लाइक जरूर कर देना, चैनल पे नहीं तो SUBSCRIBE करके बेल आइकॉन भी दबा दीजिए, एंड मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो कीजिए at the rate rcmediahouse। Like जरूर करना दोस्तों, ताकि हम ऐसे और भी प्रोडक्ट्स खरीद के आपका क्वेश्चंस का आंसर करते रहे, एंड दोनों प्रोडक्ट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा। Like, share, subscribe. Bye bye, stay safe.